जब बेटी उठ खड़ी होती है तभी विजय बड़ी होती है जब देश की बेटी उठ जाए तो अच्छे अच्छों को पसीना आ जाए भारत की बेटियां आज हवाओं को चुनोती दे रही है तूफानों को ललकार रही है यकीन ना हो तो शालिजा धामी से मिल लीजिए विंग कमांडर शालिजा धामी भारत की पहली महिला वाईु सेना अधिकारी जो फ्लाइट कमांडर बनी है दुश्मनों साबधान हो जाएए पंधरा सालों से वाईु सेना में रहते हुए देश की सेवा करने वाली शालिजा धामी ने हिंडन एयर बेस में चेतक हेलिकॉप्टर यूनिट में फ्लाइट कमांडर का जिम्मा समाल लिया है फ्लाइट कमांडर का पद वायू सेना में पहली प्रमुख लीडर्शिप पोजीशन होती है नौ साल के बच्चे की माँ शालिजा पंजाब के लुधियाना में पली बढ़ी वो बच्चपन से ही पाइलेट बनने का सपना देखती थी अपने पंधरा सालों के करियर में उन्होंने चेतक और चीता जैसे हेलिकॉप्टर उड़ाए है इन दोनों हेलिकॉप्टर के लिए वो इंडियान एरफोर्स की पहली महिला फ्लाइंग इंस्ट्रक्टर भी है 2300 घंटे तक उड़ान का अनुभव रखने वाली शालिजा धामी वायू सेना की पहली महिला अधिकारी है जिन्हें लंबे कारिकाल के लिए स्थाई कमीशन प्रदान किया जाएगा ये सिर्फ शालिजा की ही बेजोड उपलब्धी नहीं है बलकि इस से महिलाओं के लिए वायू सेना में आगे बढ़ने का रास्ता साफ हो गया है जब बेटी उट खड़ी होती है तभी विजय बढ़ी होती है